Dosto Aaj Ki Es Video Me मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि कैसे आप फ़ोनपे से किसी के भी बैंक अकाउंट पर पैसे कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर आपको फ़ोनपे से किसी के भी बैंक अकाउंट पर पैसे ट्रांसफ़र करना है तो आज की इस वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखना। इस वीडियो को अगर आप कंप्लीट देख लेते हैं तो आपको फ़ोनपे से किसी के भी बैंक अकाउंट में पैसे भेजने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। आप एक बार में ही किसी के भी बैंक अकाउंट पर फ़ोनपे से बहुत ही आसानी से पैसे भेजना सीख जाएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बता देते हैं कि फ़ोनपे से किसी के भी बैंक अकाउंट पर पैसे कैसे भेजते हैं। तो दोस्तों फ़ोनपे से किसी के भी बैंक अकाउंट में पैसे भेजने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के अंदर फ़ोनपे एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। फ़ोनपे एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर होम पेज पर ही आपको ट्रांसफ़र मनी का एक सेक्शन देखने को मिलेगा। इसके अंदर दोस्तों आपको to mobile number, to bank और UPI ID, to self account और चेक बैलेंस नाम का चार अलग अलग ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ से दोस्तों आप किसी के भी मोबाइल नंबर पर पैसे भेज सकते हैं और यहाँ पर अगर आप किसी के बैंक अकाउंट पर पैसे भेजना चाहते हैं फ़ोनपे से तो आपको ये जो टू बैंक और यूपीआई आईडी दिख रहा है ना, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर ऊपर आपके सामने बैंक अकाउंट, यूपीआई आईडी और यूपीआई नंबर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आपको बैंक अकाउंट वाले ऑप्शन पे ही रहना है, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको नीचे ऐड बेनिफिशरी अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको ऐड बेनिफिशरी अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर ऊपर आप देख सकते हैं पॉपुलर बैंक्स आ चुके हैं और नीचे सभी बैंकों का जो नाम है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। तो आप जिसके भी बैंक अकाउंट में पैसे भेजना चाहते हैं सबसे पहले आपको उसके बैंक का नाम पता होना चाहिए, ठीक है। तो अगर आप किसी को जैसे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में भेजना चाहते हैं, उसका बैंक खाता स्टेट बैंक में है तो आपको स्टेट बैंक को सिलेक्ट करना पड़ेगा। उसका बैंक खाता पंजाब नेशनल बैंक में है तो यहाँ पर पंजाब नेशनल बैंक को सिलेक्ट करना पड़ेगा। इस प्रकार से कोई और बैंक में उसका खाता है तो दोस्तों यहाँ पर नीचे आपको उस बैंक का नाम मिल जाएगा। अगर ये नाम आपको नहीं मिलता है ना तो ऊपर आपको यहाँ पर सर्च का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको उसका जो बैंक है उसका नाम यहाँ पर लिख के सर्च कर लेना है। जैसे कि मुझे किसी के भी बैंक अकाउंट में पैसे भेजना है, उसका जो बैंक का खाता है वो बैंक ऑफ इंडिया में है, तो यहाँ पर क्या करना है, बैंक ऑफ इंडिया लिख के सर्च कर लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं बैंक ऑफ इंडिया आ चुका है, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर डालना है और नीचे यहाँ पर आईएफएससी कोड का ऑप्शन आ चुका है जो कि not required है, यानी कि वो ज़रूरत नहीं है। तो आप जिसके भी बैंक अकाउंट में पैसे भेजना चाहते हैं उसका अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर सही सही टाइप करना है, गलत अकाउंट नंबर नहीं डालना है, नहीं तो पैसे दोस्तों किसी और के खाते में भी जा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अकाउंट नंबर डाल लेता हूँ।
अकाउंट नंबर डालने के बाद दोस्तों नीचे आपके सामने नेक्स्ट का ऑप्शन आएगा, तो आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने कंफर्म अकाउंट नंबर का ऑप्शन आएगा, यानी कि जो अकाउंट नंबर आपने ऊपर डाला है किस जिसके पास आप पैसा भेजना चाहते हो उसका अकाउंट नंबर नीचे भी आपको यहाँ पर कंफर्म करने के लिए डाल देना है। उसके बाद दोस्तों आप जिसके पास पैसे भेजना चाहते हैं उसका नाम आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आपके सामने ग्रीन टिक देखने को मिल जाएगा। तो आपको सबसे पहले पता कर लेना है कि आप जिसके पास पैसे भेजना चाहते हैं उसका यही नाम है या फिर कोई और है। अगर ये नाम आ रहा है तो आप कंफर्म हो कि आप जिसके पास पैसे भेजना चाह रहे हैं वो बिल्कुल सही है। ठीक है, यहाँ पर नाम डालने के बाद नीचे निक नेम आएगा जो कि ऑप्शनल है, इसे आपको छोड़ देना है। उसके बाद नीचे प्रोसीड टू पे का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने एंटर अमाउंट का ऑप्शन आ चुका है। यहाँ पर आप जितने भी रुपए भेजना चाहते हैं उसके बैंक अकाउंट पर वो आपको यहाँ पर डाल देना है। फॉर एग्जांपल के लिए यहाँ पर मुझे दस रुपये भेजना है तो मुझे यहाँ पर दस रुपये डाल देना है। आप सौ रुपये, हज़ार रुपये, दस हज़ार जितना भेजना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने पे का ऑप्शन आएगा, तो आपको पे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। पे वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके जो बैंक अकाउंट का यूपीआई पिन आपने सेट किया था सिक्स डिजिट का या फिर फोर डिजिट का, वो आपको यहाँ पर डाल देना है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं यूपीआई पिन डाल देता हूँ। यूपीआई पिन डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे येस वाले बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों थोड़ा सा प्रोसेसिंग होगा और यहाँ पर दोस्तों पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा। और यहाँ पर देख सकते हैं मेरे बैंक अकाउंट से यहाँ पर पैसे भी कट हो चुके हैं और यहाँ पर ये जो पैसा है वो उस सामने वाले के बैंक अकाउंट पर ट्रांसफ़र हो चुका है। अगर आप उसको रिसिप्ट भेजना चाहते हैं, यानी कि आपने पैसा भेज दिया उसका प्रूफ उसको भेजना चाहते हैं, तो यहाँ पर शेयर रिसिप्ट के ऊपर क्लिक करके आप उसको रिसिप्ट भी भेज सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर आपको डन के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर पैसा जो है वो ट्रांसफ़र हो चुका है सामने वाले के अकाउंट पर। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप फ़ोन पे से किसी के भी बैंक अकाउंट पर बहुत ही आसानी से पैसे भेज सकते हैं। मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। फिर भी आपका कोई कन्फ्यूजन है या फिर डाउट है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। और दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा के ऑल पे सेट कर लेना। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखना। Good bye and take care.